नमस्कार दोस्तों स्वागत यापका PharmaRox के YouTube एजिगोस्टन चनल में आज हम सिखने वाले हैं Depoxatin Medicine के बारे में कि जो Premature Ejaculations के प्रॉब्लेम में यूज की जाती है तो इसके करण उसको सिग्रपतन के दवा भी कहा जाता है या फिर Premature Ejaculations के Medicine के रूप में उसको यूज की जाता है तो उसकी Detail Study करते हैं आज के Lecture में और जानते हैं कि ये Medications कितने Doze में यूज की जाती है उसके Side Effects क्या हो सकते है and Warning and Contra Indications के बारे में हम Detail में जानेंगे तो सुरू करते हैं आज का Lecture और जानते है Depox 17 के बारे में Detail में तो यहाँ पे हम उसका एक Marketer Formulation देख सकते हैं Duralast 30 करके तो उसके बारे में आगे हम जानते हैं Detail में तो यहाँ पे में आपको बताना चाहूंगा कि जो Medicine Course है Pharma Roks के अब उपर तो वो आप जोइन कर सकते हैं जैसे आज यहाँ पे हम Depox 18 के बारे में सीख रहे हैं ऐसे बहुत सारी दवाईयों के बारे में आप सीख सकते हैं Medicine Course में Pharma Roks के अब उपर तो यह Course जोइन करने के लिए में WhatsApp कर सकते हैं या फिर हमारी एप को आप डाउनलोड कर सकते हैं तो अब समझते हैं Depox 18 के बारे में तो यह Essay Class का Medication की जिसको हम Essay Serai कहते हैं मतलब कि Selective Serotonin Reaptic Inhibitor यह Medication है और यहाँ पे एक Marketer Formulation है उसका Duralast 30 करके कि जिसके अंदर वो 30 mg जितना as a salt content जो वो present होता है और उसके Manufacture के हम बात करें तो Sun Pharmaceuticals उसके Manufacture है और PE के इलाज में यह Medication यूज की जाती है PE मतलब कि Premature Ejectulation या फिर जो सिग्रेपतन का जो Problem है तो यह Medication खासकर 18 से लेकर 64 years के जो Age के जो पूरूस होते है उनमें ही यूज की जाती है कि किसे को सिग्रेपतन का Problem है Premature Ejectulation का Problem है तो वो पूरूस उसको यूज कर सकते है तो यहाँ पर आप देखो लेबल की हम Study करते हैं तो Film Coated Tablet रहती है यह उसके अंदर जो Color होता है वो Brilliant Blue Color होता है जिसके करन यहाँ पर जो आप टाबलेट देख रहे है वो Blue Color की होती है 30 mg जितना Depoxetin उसके अंदर प्रेजन्ट है और Indian Pharmakopeya के Standards के According to उसको जो यह वो बनाया जता है फिर यह Medication जो यह Prescription Based Medication रहती है और ध्यान यह रखना होती कि आपको Light and Moisture से यह Medication को जो यह वो Prevent करनी होती है आगे जानते हैं उसके Basic उसके बारे में कि जैसे हमने हम सुरुआत्म भी जाना कि यह Premature Ejaculation या फिर सिग्रेपतन के विमारी को ठीक करता है अब बात करते हैं उसके Doze की तो उसका जो Doze रहता है वो खास कर लेता है 30 से लेकर 60 mg जितना और वो पेसंट जो लेते हैं खास कर एक गंटे पहले रिलेसंस बनाने के एक गंटे पहले वो यूज करते हैं और कोई पेसंट एक भी ले सकता है या फिर दो टाबलेट भी खा सकता है उसका Doze रेंज में बनता है कोई 30 mg या फिर 60 mg जितना ले सकता है आगे बात करते हैं उसके Working की कि ये Medication काम कैसे करता है तो ये क्या करता है, Inhibit करता है Serotonin Transporters को कि जिसके करन क्या होता है, Serotonin की जो एक्सन है वो Post-Signetic Cläft होती है, वहाँ पे Increase होती है और जिसके करन ये medications क्या करती है जो ejaculation time होता है उसको delay करने में जो वो मदद करता है तो यहाँ पर आप दो देख सकते हैं कि जो post-senative clap जो का portion होता है neurons का तो वहाँ पर ये medication जो वो serotonin की actions को increase करके ejaculation time को delay करता है अब ये medications के कुछ side effects है जैसे की सबसे पहले ये लेने के बाद कुछ लोगों को nausea vomiting जैसा फिल होता है जी गबराना उल्टी होना और dizziness जैसा कुछ लोग फिल करते है dry mouth जैसा मनलब की mouth में जैसे उनको ऐसा फिल होता है कि saliva कम हो गई है dry mouth जैसे condition produce होती है फिर headache यानिकि हो जाना या फिर insomnia मिल्लब की सोने में जो वो दिक्कत होना कि रात को सोने में परिशानी होना रात को लेट तक नीद आना ऐसे complications ये medications करवा सकती है फिर उसके कुछ mild adverse effect है फिर mild side effect देखे तो less than 1% उसकी side effect रहती है जो decrease करती है लेबीडो को और second जो जो less than 4% erectile dysfunction अब बात कर उसके warnings के तो पहली warning ये होती है कि जिनकी उमर 18 years से कम है और 64 years से जादा है वो लोग ये medicine को use ना करें second warning ये है कि ये medication जो आपको बेहुस कर सकती है fainting जैसा person को हो सकता है फिर allergic reactions कुछ लोगों को हो सकते है तो ध्यान रखना चाहिए कि अगर आपको कोई भी allergic reactions हो रही है तो तुरंथ ये medications को लेना जो बंद कर देना चाहिए और आपके doctor या फिर pharmacist को inform करना चाहिए आगे बात करते हैं उसके contraindications के कौन से patient इसको यूज ना करें तो पहले conditions के जिनको liver related problem है mental problem के patients है severe renal impairment लबकि जिनके kidneys अच्छे से काम नहीं कर रहे है kidney खराब है जो heart के patient है या फिर ऐसे patients की जिनके अंदर heart की rhythm जो irregular रहती है फिर जिन लोगों को SSRI की allergy है because यह जो medication है वो selective serotonin react की नहीं bitter है तो अगर किसी को SSRI medications की allergy है तो भी यह medications को use नहीं करनी है तो SIEC के detail में बहुत सारी दवायों के बारे में medicine course में pharma rocks की अप उपर तो यह course जोइन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं कि जो disease and medicine related course है और उसका जो study material है वो आप access कर सकते हैं तो whatsapp कर सकते हैं 9016312020 पर या फिर हमारी app को आप download करे link आपको description box में मिल जाएगी good luck and all the best